BJP की पहली लिस्ट आ चुकी है एक सौ पंचानबे उम्मीदवारों की और तमाम सारे ऐसे उम्मीदवार हैं जिन्होंने सोचा नहीं था कि वो बीजेपी के टिकट से लोकसभा चुनाव लड़ेंगे। तमाम सारे युवा और महिलाओं को जो है वो इस बार मौका दिया जा रहा है। आ, श्रावस्ती सीट जो उत्तर प्रदेश की है वहाँ से Saket Mishra जी को टिकट दिया गया है बीजेपी की ओर से। और Saket Mishra जी के बारे में आपको बताना चाहूँगा कि जो प्रधान सचिव रहे हैं पूर्व प्रधानमंत्री के नृपेंद्र मिश्रा जी, उनके बेटे हैं और तकरीबन 19 साल इन्होंने विदेशों में जो बैंकिंग सेक्टर है उसमें काफ़ी अच्छे और ऊंचे ओहदों पर रहे हुए हैं। उसके बाद में 2017 में भारत लौटे और फिर जो है वो Uttar Pradesh में काम करना शुरू किया। अब साकेत जी, आपको कब पता चला और क्या आपको उम्मीद थी कि आपको श्रावस्ती से लड़ाया जाएगा, क्योंकि श्रावस्ती कमज़ोर सीट मानी जाती है, पिछली बार बीएसपी के वहां से उम्मीदवार जीते थे।
तो आकांक्षा तो सबकी रहती है कि अगर राजनीति में आए हैं तो अवसर मिले चुनाव लड़ने का।
हम्म।
पर मैं एक चीज़ खुशी से कह सकता हूं कि हमारी पार्टी में केवल एक चीज़ कही जाती है, आप जाके क्षेत्र में काम करिए और हम लोग इस पे निर्णय लेंगे कि कौन कहाँ लड़ेगा।
हम्म।
ईश्वर की दया है और माननीय मोदी जी, नड्डा जी, योगी आदित्यनाथ जी, सबकी कृपा रही, मदद रही कि लगातार काम करने का मौका प्राप्त हुआ और मैं आभारी हूँ कि अवसर मिला है लड़ने का।
हम्म।
और कमज़ोर सीट आप तो जानते हैं, सबसे पहले मैं शायद सुर्खियों में आप ही की वजह से आया था, आपने ही लिखा था, किंतु आ, सच ये है कि सात आठ साल से जो मैं काम कर रहा हूँ श्रावस्ती में, मुझे पूर्ण विश्वास है कि आम जनता चाहे किसी जाति, धर्म, किसी आर्थिक व्यवस्था से आए, जो लाभ मिल रहा है उसका बहुत फर्क पड़ेगा और सबको विश्वास है।
हाँ। हम्म।
मोदी की गारंटी केवल शब्द नहीं है, इस पे विश्वास अल, अलग ही तरह का विश्वास है लोगों को।
हम्म। अच्छा अच्छा, अब जब ये टिकट मिला, चूंकि नृपेंद्र मिश्रा जी का भी एक बड़ा नाम है, आप उनके बेटे हैं, बातचीत हुई, कैसा, क्या उन्होंने आपको सुझाव दिया?
ईमानदारी से काम करो और जनता की सेवा करो और अनुशासित रूप से काम करो, बाकी आशीर्वाद मिला।
हाँ। अच्छा।
और माता जी का भी मिला, वो बहुत ज़रूरी था क्योंकि वो तो श्रावस्ती की असली पुरानी वही हैं।
हाँ। अच्छा, आपका जो आपके जो माता जी की तरफ से जो उनके पिताजी हैं वो भी कांग्रेस के विधायक रह चुके हैं बहराइच में, एक राजनीतिक पृष्ठभूमि भी है आपके माता जी के परिवार का, उसका भी फायदा कहीं ना कहीं आपको?
फ़ायदा तो सबसे बड़ा ये था कि वहाँ पे जो मेरे नाना थे वो एमएलए भी रहे थे और सांसद भी रहे थे, तो शिक्षा में उन्होंने बहुत लोगों के साथ, बच्चे जो थे उनका भी एक पैशन था कि युवाओं को पढ़ाना।
हम्म। हम्म।
तो आज भी जब मैं जाता हूँ तो पुराने रिटायर्ड प्रिंसिपल कई सारे होते हैं जिन्होंने उनके साथ पढ़ाई की है या हमारे घर पे रह करके पढ़ाई की थी।
हम्म।
तो हम सब जो भी हैं अपने पुराने परिवार के आशीर्वाद से होते हैं, उनके कर्मों के रिजल्ट होते हैं, तो फ़र्क तो बहुत पड़ता है।
हम्म।
अच्छा, आप एमएलसी भी हैं, पूर्वांचल विकास बोर्ड के सदस्य के तौर पर भी आपने काम किया। श्रावस्ती अति पिछड़े ज़िलों में है, बहुत पिछड़ा माना जाता है। कुछ आपके पास में ब्लूप्रिंट हो या कैसे आप, क्या-क्या आपके मन में है कि आप करेंगे श्रावस्ती के लिए?
एक तो क्योंकि आकांक्षी जिला है इसलिए हम लोग को बहुत मिलते हैं, जो संसाधन ज़रूरी होते हैं वो मिलते हैं। तो जैसे टीचरें होते हैं तो टीचरों को प्राथमिकता दी जाती है श्रावस्ती जैसे ज़िले में भेजने के लिए।
हम्म।
श्रावस्ती बलरामपुर दोनों ही आकांक्षी हैं।
हम्म।
मेरी व्यक्तिगत प्राथमिकता है कि बच्चों को पढ़ाई करवाया जाए और स्वास्थ्य व्यवस्था में सुधार लगातार लाया जाए।
हम्म। हम्म।
ये दोनों अगर हो जाएगा तो मुझे विश्वास है कि उद्योग वगैरह भी आने लगेगा वहाँ पे, क्योंकि इस समय होता क्या है, अगर कोई उद्योगपति भी लगाना चाहता है वो देखता है कि वहाँ पे कर्मचारी के लिए स्कूल होगा या हॉस्पिटल है कि नहीं है।
हम्म। हम्म।
इनमें अगर सुधार हो जाएगा और वहाँ पे लोकल अगर पढ़े लिखे बच्चे मिलेंगे जो कि लेबर में काम कर सकते हैं या आकर के दफ्तरों में काम कर सकते हैं, तो अपने आप उद्योग आएगा।
हम्म।
तो मेरा मतलब फर्स्ट प्रिंसिपल पे चलना है कि पहले शिक्षा और स्वास्थ्य व्यवस्था ठीक की जाए, उसके बाद उद्योग लाया जाए। ये तीन चीज़ें हैं मेरी प्राथमिकता।
अच्छा अच्छा, एक आखिरी सवाल है सर कि चूँकि जो ये श्रावस्ती लोकसभा सीट है, आ, पिछली बार बीएसपी के लोग वहाँ से लड़े थे, हालांकि अभी समाजवादी पार्टी ने अपना उम्मीदवार नहीं घोषित किया है, लेकिन किस तरीके की एक राजनीतिक चुनौती आप मान रहे हैं वहाँ से?
मैं चुनौती तो नहीं, अवसर मानता हूँ कि अवसर मिला है।
हम्म।
आ, मुझे पूर्ण विश्वास है कि हर आम आदमी को इस समय जो लाभ मिल रहा है माननीय मोदी जी की, माननीय हमारी सच्ची में जो डबल इंजन सरकार है उसका, और मेरी आशा है कि आठ साल जो काम किया है मैंने, उसका भी लोग लोगों ने देखा है कि बिना किसी भेदभाव के सबका साथ सबका विकास पे बात करके जो काम किया है, तो मुझे पूर्ण विश्वास है कि आ, सभी वर्गों का समाज से हम लोग को मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
आ, सामने कोई भी आए वो तो राजनीति है और बहुत ज़रूरी है कि कोई अच्छा आए, क्योंकि अगर आपस में संवाद होता है क्या सुधार हम लोग कर सकते हैं वो भी ज़रूरी है। पर मुझे पूर्ण विश्वास है कि कमज़ोर शब्द मैं नहीं इस्तेमाल करूंगा, अब अवसर ही इस्तेमाल करूंगा।
<laughs> अच्छा, बस एक चलते चलते एक सवाल है कि जब ये टिकट मिला तो कहाँ थे, क्या मतलब आपको था उम्मीद कि इस तरीके से?
अब उस समय मुझे भारत की टेन ट्रिलियन डॉलर इकॉनमी पे एक उद्बोधन करना था, या बल्कि यहीं पे इंडिया इंटरनेशनल सेंटर में था, तो मेरा फ़ोन बंद था, साइलेंट पे था, तो मुझे करीब सात चालीस पे जो आयोजक थे उन्होंने बताया कि आपका टिकट आ गया है।
अच्छा। हाँ। हाँ। हाँ।
तो मैं तो <laughs> उस समय आर्थिक व्यवस्था और भारतीय संस्कृति पे भाषण दे रहा था।
अच्छा।
पर तो वही है कि कम से कम मेरा व्यक्तिगत विश्वास ये रहता है कि जो कुछ फल वल मिलता है वो तो मिलता है, पर अपना काम करते रहते हैं तो कुछ ना कुछ नतीजा अच्छा आ ही जाता है।
हम्म।
तो काम करते रहेंगे तो हम लोग, एक तो समाज बढ़ता है, समाज बढ़ेगा हम लोग बढ़ेंगे, हम लोग बढ़ेंगे तो समाज भी हमको प्यार देगा।
हम्म। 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 शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो ये थे Saket Mishra जी, जो कि पहली बार चुनाव लड़ेंगे और वो भी लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे, श्रावस्ती जैसे सीट पर चुनाव लड़ेंगे। चुनौतियां बहुत सारी हैं, नतीजे बताएंगे कि कितना जो है वो Saket Mishra जी को श्रावस्ती से समर्थन मिला है। दिल्ली से मोहम्मद मुरसलिन के साथ रवीश रंजन शुक्ला, NDTV India.